नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। Fantasy Talent HuB YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों वीडियो में बात करेंगे पाकिस्तान और श्रीलंका के बीच होने वाले वर्ल्ड कप के मैच नंबर आठ के बारे में, जो कि आज दोपहर दो बजे से स्टार्ट होगा। अभी तक के वर्ल्ड कप के जितने भी मैचेस हुए सारे वन साइडेड थे, आप जाकर उठा के देख लो। लेकिन ये जो मैच है ये एक बैलेंस मैच होगा, मतलब ये एक तरफा नहीं जाएगा। तो इस मैच के अंदर ऐसे कौन-कौन से खिलाड़ी हैं जो बेहतर ऑप्शन होंगे, यूनिक होंगे आप लोगों के लिए, क्योंकि कुशल मेंडिस के बारे में, बाबर आजम के बारे में, रिजवान के बारे में तो सब बोलेंगे कि इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन कर लो, मैं भी बोलूंगा ये, लेकिन स्मॉल लीग के लिए ठीक है, ग्रैंड लीग में किसे करना है उसके बारे में भी डीप चर्चा होगी, डीपली बात करेंगे, तो बस वीडियो को ध्यान से देख लेना, फिर कमाल आप लोग देख लोगे खुद से। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं, और साथ ही साथ इस वीडियो में आप लोगों के लिए एक जबरदस्त ऑफर लेकर आया हूं जो फैंटेसी में आपको मिलेगा ही नहीं। पूरे मेगा कॉन्टेस्ट में आपको अट्ठानवे परसेंट का डिस्काउंट देने वाला हूं। कैसे होगा उसके बारे में भी चर्चा कर लेंगे। अब लेकिन अगर आप लोग नए हो तो सबसे पहला काम आपको ये करना है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन पे प्रेस कर देना, और इसके साथ में ही आप लोग Telegram पर भी जुड़ जाना, क्योंकि वहीं पर आपको फाइनल अपडेट मिलेगा। क्योंकि आज श्रीलंका की टीम में एक से दो चेंजेस होने के चांसेस हैं, तो जो नए खिलाड़ी आएंगे उनको, उनका रिकॉर्ड कैसा है, उनको रखना है या नहीं रखना है, इसके बारे में आपको Telegram पे क्लियर कर दूंगा। और Telegram का जो लिंक है वो मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में दिया हुआ है। अब हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले वेन्यू के बारे में। ग्राउंड वही है जिस पर कल मैच हुआ था, राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद। कल किसका मैच हुआ था? न्यूजीलैंड और नीदरलैंड का। टोटल इस मैदान पे टोटल मैचेस हो चुके हैं नौ, जिनमें से छह बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को विन किया है और तीन बार सेकंड बैटिंग करने वाली टीम मैच को विन कर पाई है। कल भी पहले बैटिंग करने वाली टीम ने ही मैच को विन किया। तो यहां पर आपको टॉस जीतने वाली जो टीम है वो पहले बल्लेबाजी करते हुए नजर आ सकती है। अब यहां पर देखें, लास्ट मैच में तीन सौ बाईस का स्कोर बना, उसके पहले पाकिस्तान ने दो सौ छियासी बनाया था। हालांकि पाकिस्तान ऑल आउट हो गई थी नीदरलैंड के सामने, और यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया ने दो सौ छत्तीस किया था और इंडिया ने तीन सौ उनचास का स्कोर किया था। तो ऑलमोस्ट देखा जाए तो लगभग लगभग दो सौ अस्सी से लेकर तीन सौ तक का स्कोर आप एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं कि इतना स्कोर तो आपको देखने मिल जाएगा। इतना स्कोर आएगा तो या तो कोई एक बल्लेबाज के बैट से आपको शतक देखने मिलेगा या फिर कम से कम दो बल्लेबाजों के बैट से आपको पचास देखने तो मिल ही जाएगा। अब जरा यहां पर देखें, यहां पे ओपनर विल यंग ने पचास किया, टॉम लेथम का पचास था, साथ में रचिन रविंद्र का भी पचास था, और यहां पे रिजवान ने अड़सठ का स्कोर करके दिया अपनी टीम को। यहां पे उस्मान ख्वाजा पचास करे थे पहले बैटिंग करते हुए, ओपन करते हुए, और यहां पे शुभमन गिल ने ओपन करते हुए दो सौ आठ का स्कोर किया था। तो आप ये मान लेना कि बहुत हद तक आपको यहां पे टॉप ऑर्डर स्कोर करके दे जाएगा।
स्टार्टिंग की जो तीन से चार ओवर हैं बस वही दिक्कत वाले, अगर वहां पर विकेट चला गया तो चला गया, नहीं तो फिर विकेट के चांसेस थोड़े से कम हो जाएंगे। फिर स्टार्टिंग के जो प्लेयर हैं वो आपको स्कोर करके देंगे, तो यहां इस चीज का ध्यान रखना। अब आपको दो तरह के कॉम्बिनेशन बनाने होंगे ऐसे में, ये कि अगर पावर प्ले के जो गेंदबाज हैं वो अगर स्टार्टिंग के एक से दो ओवर में विकेट निकाल देते हैं तो आपको जो टॉप ऑर्डर के दो बल्लेबाज हैं उनको छोड़ देना, बिल्कुल उनको रखना ही नहीं है। और अगर वहां पे विकेट नहीं आता है तो फिर आप उनको टीम में रखिएगा, वो आपको फिर स्कोर करके भी देंगे। और इसके अलावा अगर हम सेकंड इनिंग की बात करते हैं तो कॉलिन एकरमैन नंबर तीन, यहाँ पे नंबर सात का प्लेयर था, यहाँ पे नंबर छह और यहाँ पे नंबर चार। तो सेकंड इनिंग में कोई खास कंसिस्टेंसी नहीं देखने मिली है। और इसके अलावा दोस्तों अगर बात करें स्पिनर्स की तो पिछले मैच में स्पिनर्स का रोल बेहतर हुआ है। पिछले मैच में हमने देखा कि स्पिनर्स को अच्छे विकेट मिले, हालांकि एक टीम कमजोर भी थी लेकिन इसके बावजूद भी स्पिनर को विकेट मिले। तो अब स्पिनर्स को आप रखना शुरू कर देना इस ग्राउंड के ऊपर भी। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं यहां से दोनों टीमों के हेड टू हेड मैचेस के बारे में। दोस्तों ग्राउंड रिकॉर्ड आपको क्लियर समझ में आ गया, अगर नहीं आया तो एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं कि भैया स्टार्टिंग के जो तीन से चार ओवर है वहां हल्का स्विंग ज्यादा देखने मिलेगा, तो वहां बल्लेबाजों को संभल कर खेलना पड़ेगा। ये पहली इनिंग की बात कर रहा हूं, बाकी टॉप ऑर्डर से स्कोर के चांसेस हाई हैं। स्पिनर्स आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। सेकंड इनिंग में कंसिस्टेंसी नहीं है कि भाई पर्टिकुलर किसी नंबर का प्लेयर स्कोर कर रहा है तो वहां हम रिकॉर्ड के साथ में चलेंगे। और फास्ट बॉलर्स आपको रखने ही है डेथ ओवर्स के, जो आपको डेथ ओवर में विकेट निकाल कर दे जाएंगे। अब अगर दोनों टीमों के हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो पाकिस्तान ने दो सौ बावन किया था अभी एशिया कप में, जिसे श्रीलंका ने विन कर लिया था। अब्दुल्ला शफीक का पचास था, रिजवान का छियासी था, इफ्तिकार अहमद ने सैंतालीस के साथ में तीन विकेट निकाले थे और अफरीदी के थे दो विकेट। मेंडिस ने यहां पर भी इक्यानवे का स्कोर किया था। सदीरा समर विक्रमा ने अड़तालीस किया, असलंका का उनचास था, पथिराना तीन विकेट और प्रमोद मधुसन ने दो विकेट निकाले थे। यहाँ पे गुना थिलका का एक सौ तैंतीस, विनोद भानु का छत्तीस, दसुन सना का तिरतालीस और नुवान प्रदीप के दो विकेट है। हालांकि ये सारे प्लेयर अभी इस टीम में नहीं खेल रहे। फखर जमान छिहत्तर और इसके अलावा अभी एक भी प्लेयर नहीं खेल रहा है, तो इन पे नजर मत रखो। ये वाला रिकॉर्ड देख लो, ये ज्यादा बेहतर है, ये भी रिसेंट है, एशिया कप वाला है। अब जरा बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ से दोनों टीम्स की प्लेइंग 11 के बारे में। तो श्रीलंका में जो पॉसिबल चेंजेस हैं, जो चेंज हो सकते हैं, वो यहाँ पर एक तो ये है कि लहरू कुमारा को मौका दिया जा सकता है और दूसरा ये है कि दोस्तों यहाँ पे महीशा तीक्षणा, महीशा तीक्षणा की वापसी के चांसेस हैं, वो वापस आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। और रही बात पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान की टीम में कोई भी बदलाव नहीं है, यही टीम मिलेगी जिसमें पावर प्ले की गेंदबाजी में आपको अफरीदी और साथ में हसन अली मिल जाएंगे। और वहीं अगर हम बात करें श्रीलंका के पावर प्ले की, तो यहां पर आपको मिलेंगे दिलशान मधुशनाका, साथ में मिलेंगे कसुन रजीता। तो ये दो पावर प्ले के गेंदबाज हैं, यहां से ये दो पावर प्ले के गेंदबाज हैं। श्रीलंका की तरफ से डेथ ओवर में पतिराना सबसे ज्यादा गेंदबाजी करते हैं और यहां से डेथ ओवर में आपको हैरिस रऊफ सबसे ज्यादा गेंदबाजी करते हुए नजर आते हैं। तो दोस्तों ये दोनों टीम्स की Playing 11 थी। और अब हम बात कर लेते हैं एक ऐसे ऑफर के बारे में जो आपको पूरी फैंटेसी में कहीं नहीं मिल रहा है। आपको बस करना इतना है कि My 11 Circle एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। कहां से डाउनलोड करोगे? वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है और आप कमेंट सेक्शन से भी लिंक को उठा लें या फिर Telegram से उठा लें। जहां से भी आप लिंक से डाउनलोड करोगे उसके एक घंटे के अंदर, साइन अप करते ही एक घंटे के अंदर आपको कॉन्टेस्ट को ज्वाइन कर, ज्वाइन करना है, मेगा कॉन्टेस्ट को, और आपको डिस्काउंट मिलेगा पूरे 98% का, और ये सिर्फ मेरी लिंक से मिलेगा। तो मेरी लिंक से डाउनलोड कर लेना, दिया है मैंने डिस्क्रिप्शन में भी और कमेंट सेक्शन में भी। और दोस्तों यहाँ पे सिर्फ ये नहीं कि आपको 98% का डिस्काउंट मिल रहा है, साथ में बड़े-बड़े ऑफर्स है यहाँ पे और बड़े-बड़े प्राइजेस भी आपको यहाँ पर मिलते हैं। जैसे कि 1 करोड़ का प्राइस अवेलेबल है, इसके बाद एसयूवी कार है, थार आपको यहाँ पर मिलती है, और आपको यहाँ पे मिलता है दोस्तों यहाँ पे पूरा, अ, 50 ग्राम गोल्ड का ऑप्शन है आपके पास में, और साथ ही साथ लंदन का ट्रिप भी अवेलेबल है, तो जाकर ज्वाइन करिएगा। और साथ ही साथ आप 20% का एक्स्ट्रा कैश फर्स्ट deposit पर ले सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको मेरा कूपन कोड का इस्तेमाल करना पड़ेगा जो कि TALENT23 है। और अंत में दोस्तों आपको 1500 रुपए का कैश बोनस भी मिल जाएगा, मतलब पैसा ही पैसा है। तो ये सब चीजें आपको My 11 Circle एप्लीकेशन पर मिलेंगी, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब अगर हम बात करें पाकिस्तान के प्लेयर्स के वेन्यू रिकॉर्ड की, तो रिजवान और सऊद शकील 250, जैसा मैंने बताया था कि या तो एक शतक आएगा या फिर आपको 250 देखने मिल जाएंगे। तो ये 250 आपने यहां पर देखे। और गेंदबाजी की बात करें तो रऊफ ने पिछले मैच में 3 विकेट निकाले थे और हसन अली को मिले थे 2 विकेट, चूंकि सामने वाली टीम कमजोर भी थी। अब जरा यहां पर देखो, पहला नाम है इमाम उल हक का। श्रीलंका के सामने इनका बैटिंग एवरेज है लगभग 59, 4 पारियों में एक शतक लगाया हुआ है। बाकी जो बचे हुए मैचेस थे वो कुछ खास नहीं गए हैं, जिसमें हाईएस्ट स्कोर 100 रनों का है। पिछले एक साल में 53 का एवरेज है, 950 और 2 शतक आपको देखने मिलते हैं। दोनों पारियों का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। कमजोरी यह है कि फास्ट बॉलिंग को नहीं खेल पाते हैं, लेकिन श्रीलंका के पास में अभी कोई फास्ट बॉलिंग नहीं है। तो इमाम उल हक के स्कोर के चांसेस अच्छे हैं। अब दोस्तों जो कंडीशन मैंने आपको बताई थी कि नई गेंद के साथ में थोड़ा स्विंग के चांसेस हैं, तो वहां पर बचना पड़ेगा। इसके बाद नंबर 2 पर आपको जो नाम मिलता है वो है फखर जमान का। लास्ट मैच में स्कोर किया 12, श्रीलंका के सामने है 37 का एवरेज, जो कि अच्छा नहीं है। हालांकि 350 है लेकिन कोई शतक नहीं लगाया। और पिछले एक साल के अंदर इनका 40 का एवरेज है और 4 बार शतक लगा चुके हैं और 2 बार 50 किया है।
दो शतक पहले बैटिंग करते हुए, दो शतक सेकंड बैटिंग करते हुए, कमजोरी इनकी कोई भी नहीं है। तो अभी आपके पास दोनों ऑप्शन खुले हुए हैं, इमाम उल हक का भी, फखर जमान का भी। अब जो कंडीशंस बताई थी ग्राउंड को लेकर, उन चीजों को ध्यान में रख के ही अपना कॉम्बिनेशन बनाइएगा। अब नंबर तीन पर आते हैं बाबर आजम। बाबर आजम क्वालिटी प्लेयर है, अच्छा खेलता है नो डाउट, तो इस खिलाड़ी को तो रखकर चलना ही पड़ेगा। ये आप सिर्फ ग्रैंड लीग में रिस्क के तौर पर छोड़ सकते हो, लेकिन पिछले मैच में जल्दी आउट हो चुके हैं, तो इस मैच में तो रन आने वाले हैं, ये तो बिल्कुल तय है। छोटा स्कोर नहीं आएगा, चालीस प्लस तो कर देंगे आराम से। तो बाबर आजम आपके कंफर्म पिक है, स्मॉल लीग में कैप्टनसी के लिए बहुत अच्छी चॉइस है, वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। स्कोर रिकॉर्ड देख लो, श्रीलंका के सामने अट्ठावन का एवरेज है और पिछले एक साल में इकसठ का एवरेज आपको देखने मिल जाता है। इसके बाद नंबर चार पर आपके पास में है रिजवान, जिन्होंने उनतालीस का स्कोर किया, साथ में आपको विकेट कीपिंग भी देते हैं, मतलब अगर दो कैच भी पकड़ लिए और तीस चालीस का स्कोर कर दिया तो वाइस कैप्टन वाला काम अच्छा हो जाता है। अब काफी सारे जो लोग हैं जो रिजवान को कैप्टन बना देते हैं, तो मैं आपको बताऊं कि वनडे मैचेस है। यहां पर एक चीज का ध्यान रखना कि इन्होंने पिछले एक साल में, लास्ट एक ईयर की बात कर रहा हूं, एक भी सौ नहीं बनाया है। अगर आपको लग रहा है कि आज के मैच में ही वो सौ आने वाला है तो आप बिल्कुल उन्हें कप्तान बनाइए जीएल के लिए, नहीं तो वाइस कैप्टन अच्छा ऑप्शन है, कैप्टन से अच्छा ऑप्शन वाइस कैप्टन रहेगा इनके लिए, क्योंकि सौ नहीं आ रहा है, वनडे मैच है, तो दोस्तों फिर चांसेस कम हो जाते हैं जीएल में टॉप पर आने के लिए। हालांकि पिछले मैच में अच्छा स्कोर किया था, अड़सठ किया था, लेकिन उसके बावजूद भी सामने वाली टीम का एक प्लेयर ऐसा था जिसने चार विकेट लिए थे और साठ रन बनाए थे, तो वो ज़्यादा अच्छा ऑप्शन हो गया था। तो ये चीज़ें जो हैं ये आपके बहुत काम आती हैं जब आप कॉम्बिनेशन बनाओगे, कैप्टन वाइस कैप्टन का सिलेक्शन करोगे। और बाकी चीज़ें दोस्तों आपको टॉस के टाइम पे Telegram पे तो मैं बता ही देता हूँ, तो अगर आप लोग Telegram पे हो तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं हो तो ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अब यहां पर देखें सऊद शकील, ओडीआई क्रिकेट में छह पारी में उनतीस का एवरेज है, दो पचास है। पिछले मैच में जो स्कोर आया था उसमें एक कैच ड्रॉप शामिल है, वो भी स्टार्टिंग में ही, मतलब दस रन के अंदर का ही कैच ड्रॉप शामिल है, वो यहां पर मौका नहीं मिलेगा। राइट आर्म ऑफ ब्रेक एक बार आउट कर चुका है, सामने वाली टीम में धनंजय डिसिल्वा मिलेंगे, वहां पर मिलेगा आपको महीश तीक्षणा, जिसके चांसेस आज बहुत ज्यादा हैं खेलने के, तो ऐसे में दिक्कतें बढ़ जाएंगी। तो सऊद शकील सिर्फ ग्रैंड लीग में, वो भी कुछ इक्का दुक्का टीम्स में। इसके बाद अगला नाम आता है इफ्तिकार अहमद का। ये बैटिंग प्लस बॉलिंग आपको दोनों का ऑप्शन प्रोवाइड करते हैं, तो ये आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन बन जाता है जीएल में। श्रीलंका के सामने तीन पारी में एक सौ सात है और वनडे क्रिकेट में इनके खाते में एक पचास और एक शतक है।
रही बात गेंदबाजी की, तो 15 इनिंग में 13 विकेट आपको मिलते हैं। जो सामने टीम है उसमें कुछ 2 से 3 लेफ्ट हैंड है, 2 से 3 लेफ्ट हैंड है। अब जो 2 से 3 लेफ्ट हैंड है उनमें से चरिता असलांका जो है उनको दिक्कत तो आती है, उनको ऑफ स्पिन खेलने में समस्या आती है, तो अगर उनके सामने गेंदबाजी कराई जाती है तो चरिता असलांका का विकेट ये निकाल कर दे सकते हैं। बाकी इनको स्मॉल लीग में रखने का ज़्यादा फायदा है नहीं, क्योंकि बैटिंग के चांसेस भी कम है और बॉलिंग ऐसा नहीं कि 8 से 10 ओवर मिल रहे हैं, 5 ओवर भी मुश्किल से मिलेंगे। यहाँ पे फिर अगला नाम है शादाब खान का, जो कि अपने 10 ओवर कंप्लीट करते हैं, सबसे पहली चीज। और दूसरी चीज यह है कि बैटिंग नंबर 7 पर कर रहे हैं, तो बैटिंग तो आ ही जाएगी लगभग लगभग। जब नीदरलैंड के सामने आ गई तो फिर श्रीलंका के सामने भी लगभग आ ही जाने वाली है। 26 का एवरेज है इनका बैटिंग में, और श्रीलंका के सामने 2 पारी में 55 किया है, 22 में 25 विकेट है और श्रीलंका के सामने 14 विकेट है। तो अभी की स्थिति देखी जाए तो वाइस कैप्टनसी के लिए अच्छे ऑप्शन है स्मॉल लीग में भी, स्मॉल लीग में भी वाइस कैप्टन के लिए बढ़िया ऑप्शन है। अब चूंकि पिछले मैचेस में हमने स्पिन भी देखा है तो इसीलिए इनको ट्राई कर सकते हैं। राइट आर्म मीडियम इनको परेशान करता है और चाइना मैन के सामने इन्हें दिक्कत आती है। अब यहाँ पे मोहम्मद नवाज अगला ऑप्शन है, जिन्होंने पिछले मैच में 39 प्लस 1 विकेट लिया, 19 इनिंग में 25 विकेट इनके खाते में दर्ज हैं। पहले गेंदबाजी करते हुए 10 विकेट है, सेकंड गेंदबाजी करते हुए 15 विकेट है। राइट आर्म मीडियम के सामने इनको दिक्कत आती है, ऑफ ब्रेक के सामने दिक्कत आती है। अगर ये थोड़ा सा बैटिंग ऊपर करते तो ये ग्रैंड लीग के बहुत तगड़े पंटर बनते आपके लिए, बहुत तगड़े वाले। अभी हाल फिलहाल में रिस्क है, लगभग 5% वाले अच्छे प्लेयर हैं, सिर्फ 5% वाले, वो भी जीएल के अंदर। ग्रैंड लीग में 5% वाला रिस्क जो हम उठाना चाहते हैं, जो बड़ा रिस्क है वो इस खिलाड़ी के ऊपर रहेगा। इसके बाद अगला जो नाम है वो है अफरीदी और हसन अली का। तो अफरीदी के बारे में तो मुझे बात करने की ज़रूरत होनी नहीं चाहिए, ये खिलाड़ी हमेशा से आपकी टीम में होगा और इसको रखना ही पड़ेगा, क्योंकि 1 से 2 विकेट हमेशा हाई चांस होते हैं निकालने के। 1 या 2 मैच ऐसे निकलेंगे जहां पर विकेट नहीं मिलेगा। रिस्क अच्छी बात है लेना, लेकिन रिस्क के नाम पे कभी ये मत करना कि जो कंसिस्टेंट प्लेयर है, जो लगातार स्कोर करता है, सिर्फ 1 या 2 मैच खराब जाते हैं और 90% मैच अच्छे जाते हैं, तो उसको मत छोड़ना कभी भी। तो ये खिलाड़ी रखना पड़ेगा आपको, ठीक है। इसके बाद हसन अली है। हसन अली कोई ज़्यादा खास है नहीं, 6 पारी 17 विकेट फिर भी श्रीलंका के सामने है, लेकिन अगर आप पिछले एक साल की बात कर रहे हैं तो 19 इनिंग में 18 विकेट इनके खाते में दर्ज आपको मिलते हैं। पहले गेंदबाजी करते हुए 10 विकेट है और सेकंड गेंदबाजी करते हुए 8 विकेट है। श्रीलंका के सामने कैसे अच्छा कर दिया मुझे समझ नहीं आ रहा है। बाकी पिछले 4 साल तो इनके ऐसे निकले, 19 में 18 विकेट, और अंतिम जो नाम है वो है हैरिस रऊफ का, तीन विकेट इनके खाते में दर्ज हैं। पिछले एक साल में 21 में 42 विकेट है, ऑलमोस्ट डबल है, ऑलमोस्ट क्या डबल ही है। पहले गेंदबाजी करते हुए ज़्यादा कमाल है, तो फर्स्ट इनिंग में जब गेंदबाजी कर रहे हो तब रखना पड़ेगा, क्योंकि ये डेथ ओवर में भी गेंदबाजी करते हैं। कहाँ गेंदबाजी करते हैं? डेथ ओवर में। इसके बाद दोस्तों अब जो नाम यहाँ से शुरू होते हैं वो है श्रीलंका के। उम्मीद करता हूं कि अभी तक जो जो मैंने आपको बताया है सब अच्छे तरीके से समझ में आ रहा होगा। तो अगर समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट करके बताओ कैसा लगा, और Telegram को ज्वाइन कर लेना जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इतनी इन्फॉर्मेशन कहीं और मिल जाए तो दोस्तों कमेंट करके बता दो कि कहाँ मिलेगी। वेन्यू रिकॉर्ड नहीं है, सीधे चलते हैं कुशल परेरा पे। कुशल परेरा इंजरी से पहले के जो प्लेयर थे अच्छे थे, लेकिन अभी जो हैं वो अच्छे नहीं हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं। तो स्ट्रगल के चलते ये विकेट फेंकने के चांसेस ज़्यादा हैं इनके। तो ऐसे में अफरीदी और साथ में जो पावर प्ले का दूसरा गेंदबाज है जो है आ, अभी हमने को नाम देखा था रऊफ के अलावा जो को नाम था, नाम ही निकाल से दिमाग से निकल गया, वो दोनों के लिए एक बढ़िया ऑप्शन है कि उनको विकेट मिल जाएगा यहाँ से, क्योंकि कुशल परेरा जो है अभी रिसेंटली उतना अच्छा नहीं कर रहे हैं। अब पिछले चार साल में 27 इनिंग में 40 का एवरेज है, पाकिस्तान के सामने 34 का एवरेज है, एक शतक लगाया है, तीन शतक है कब पिछले चार साल में, और चार पचास हैं। तो हाल फिलहाल की स्थिति में बहुत अच्छा ऑप्शन नहीं है स्मॉल लीग के लिए। जीएल में इसलिए ट्राई कर सकते हैं क्योंकि हमने यहाँ पे टॉप ऑर्डर को स्कोर करते देखा है इस ग्राउंड के ऊपर, इसलिए जीएल में रख सकते हैं, स्मॉल लीग में जगह नहीं बन पाएगी। इसके बाद नंबर दो पर आपको मिलते हैं पतुम निशांका। पतुम निशांका पाकिस्तान के सामने 29 है और सिर्फ अगर 2023 की बात करें तो 44 का एवरेज है, जिसमें पाँच पचास और दो शतक हैं। अगर आप ओपनर में से किसी एक को रखना चाहते हो श्रीलंका के तो ये ज्यादा अच्छे प्लेयर है। पहले बैटिंग करते हुए तीन पचास, सेकंड बैटिंग करते हुए दो पचास और दो शतक इनके खाते में है। नंबर तीन पे आपको मिलते हैं कुशल मेंडिस, जिसने पिछले मैच में भर दिया था, बहुत गजब बैटिंग की थी, मतलब कमाल कर दिया था वाकई में। इनसे इतनी उम्मीद करता नहीं हूं पिछले एक साल में, लेकिन कोई शतक इनके बैट से नहीं निकला। लेकिन एशिया कप में रिसेंटली इक्यानवे रन इसी टीम के सामने इन्होंने बनाए भी थे। और राइट आर्म मीडियम के सामने इनका बैटिंग एवरेज है बाईस का, और वो जो नाम मैं पीछे भूल रहा था वो है हसन अली का। हसन अली ने इनको तीन बार पहले भी आउट किया हुआ है। इसके बाद आते हैं दोस्तों नंबर चार पे। नंबर चार है Sadeera Samarawickrama, right hand batting कर रहे हैं। पाकिस्तान के सामने चार पारी में तेरह का एवरेज है और वनडे क्रिकेट में इनका थर्टी टू का एवरेज है। दोस्तों पांच ही पचास लगाए हैं और शतक इनके बैट से निकला नहीं है। तो क्या आप अभी ऐसे खिलाड़ी को रखना चाहोगे स्मॉल लीग में जिसने कोई शतक नहीं लगाया है?
तो अगर आपको रखना है तो रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन स्मॉल लीग में उतना बेहतर ऑप्शन नहीं है। हमारे पास में ऐसे और बहुत सारे प्लेयर हैं जो आपको कंफर्म, कंफर्म ड्रीम टीम में जगह बनाकर देंगे। इनको खुद लेग ब्रेक खेलने में दिक्कत आती है और क्वालिटी लेग ब्रेक मिलेगा आपको यहाँ पे शादाब खान, क्वालिटी वाला लेग ब्रेक है जो विकेट निकालता है। असलांका अच्छा प्लेयर है, अच्छा नहीं बहुत अच्छा प्लेयर है, और बस दिक्कत यहाँ आएगी कि राइट आर्म ऑफ ब्रेक जो गेंदबाजी है वो इनको खा सकती है। वनडे में तो आपको कमजोरी नहीं दिख रही है, लेकिन टी ट्वेंटी में ऑफ ब्रेक ने इनको बहुत आउट किया है। तो इफ्तिकार अहमद का नाम यहाँ पर लिखना चाहूंगा मैं। बाकी एक पारी उनचास रन इसी टीम के सामने और पिछले एक साल में 42 का एवरेज है, और जिस नंबर पर बैटिंग कर रहे हैं वहां आके 50 तो किए ही है, साथ में 100 भी लगाया है। तो खिलाड़ी नो डाउट बहुत अच्छा है। इसके बाद में नंबर 6 पर आपको मिलते हैं डिसिल्वा। लास्ट मैच गेंदबाजी कुछ खास दिखी नहीं। अब यहाँ पर लेफ्ट हैंड बैटर्स जो मिलते हैं वो सिर्फ हैं दो, एक इमाम उल हक जो कि नई गेंद के साथ में खेलेंगे तो वहां ये गेंदबाजी करने आएंगे नहीं, और दूसरा लेफ्ट हैंड बैटर मिलता है सऊद शकील। तो सऊद शकील के सामने भी दोस्तों वहीं इनको एक विकेट के चांस बनते हैं। तो धनंजय डिसिल्वा सिर्फ बैटिंग पर डिपेंड करेंगे। तो 32 का एवरेज यहाँ है और 23 का एवरेज यहाँ मिलता है। पहले बैटिंग करते हुए 3.50 है, लेकिन पाकिस्तान के सामने 6 रन है। अब इसके बाद है दसुन सनाका। दोस्तों ये अच्छा ऑप्शन है दसुन सनाका, क्योंकि ओवर कर रहे हैं, लेकिन हो सकता है कि तीक्षाना के बाद में आने के बाद में ओवर उतने ना करें, लेकिन बढ़िया ऑप्शन है। 27 इनिंग 15 विकेट इनके खाते में दर्ज है। और रही बात बल्लेबाजी की, तो वनडे क्रिकेट है, बल्लेबाजी आ जाएगी तो रखना चाहते हो तो रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। चाइना मैन इनको परेशान करता है, राइट आर्म मीडियम और लेग ब्रेक के सामने इनको दिक्कत ज्यादा है। पिछले मैच में बहुत अच्छी बैटिंग की थी। इसके बाद दोस्तों दिनुता वेलालगे पिछले मैच में स्टार्ट बहुत अच्छी गेंदबाजी की थी, पूरी टीम ठुक रही थी, लेकिन ये अच्छी गेंदबाजी कर रहे थे, लेकिन लास्ट में जाके थोड़े महंगे हुए साबित। फाइनली एक विकेट मिल गया था, बाकी बढ़िया गेंदबाज है। 15 इनिंग में 20 विकेट इसके खाते में दर्ज है। और इसके बाद नाम आता है कसुन रजीता का। बहुत गंदी गेंदबाजी की थी इन्होंने लास्ट मैच के अंदर, अगर उसी को कंटिन्यू कर रहे हैं तो मत रखना। और इनका एक रिकॉर्ड देख लेते हैं हम। पहले गेंदबाजी करते हुए अच्छी गेंदबाजी है, सेकंड गेंदबाजी करते हुए बहुत गंदी गेंदबाजी है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे पतिराना मिलते हैं। इस खिलाड़ी को आपको डेथ ओवर के लिए रखना पड़ सकता है। वैसे अगर रिस्क लेते हो तो छोड़ देना, रिस्क लेते हो तो छोड़ देना, और उनके स्थान पर आप रख सकते हो दिलशान मधुशनाका को। लेफ्ट आर्म मीडियम है, 7 इनिंग 12 विकेट, डिसेंट गेंदबाजी की थी नई गेंद के साथ में, तो चांसेस बहुत अच्छे हैं कि नई गेंद के साथ में अगर विकेट मिलता है तो वो इनके खाते में आए।
और अब चलिए दोस्तों यहाँ से सीधे आते हैं कैप्टन वाइस कैप्टनसी पे। बाबर आजम, शादाब खान और कुशल मेंडिस ये स्मॉल लीग के लिए अच्छे ऑप्शन है। जीएल में जाएंगे तो अफरीदी, धनंजय डिसिल्वा और दिनुता वेलालगे को ट्राई कर सकते हैं। अब टीम कॉम्बिनेशन क्या कहता है? टीम कॉम्बिनेशन ये अभी के लिए है रिकॉर्ड के बेसिस पे, बाकी जो फाइनल टीम आती है वो Telegram पे आपको देता हूं, तो Telegram पे बने रहिएगा। तो यहाँ पे देखें, रिजवान मेंडिस, इमाम उल हक, बाबर आजम कप्तान, चरिता असलांका है, शादाब खान वाइस कैप्टन है, दुनुता वेलालगे, हैरिस रऊफ, अफरीदी, मधुशनाका और पतिराना। ये कॉम्बिनेशन तैयार किया है। अगर मुझे कोई भी चेंज करना होगा तो वो मैं Telegram पे करूंगा, तो अगर आप लोग Telegram पर हैं बहुत अच्छी बात है, नहीं हो तो अभी जाके ज्वाइन करो। और एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना, दिस गेम में भी हैबिट फॉर्मिंग और फाइनेंशियली रिस्की, प्ले रिस्पॉन्सिबली। मिलता हूं दोस्तों आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में एक बार फिर, तब तक के लिए दोस्तों बाय, जय हिंद, जय भारत।